8400 400 400। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ्स का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का, आपके हर डाउट, हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फोन में डाउटनट का 8400 400 400 व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको बस photo खींचनी है, उसे crop करना है और 5 second में आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। क्लास 6 से 12, IIT-JEE, NEET, CBSE boards और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और 8400 400 400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी डाउट्स को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप। आइए हमारे इस यूट्यूब चैनल ONLINE CLASSES by SL JAT पर आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, आज की जो हमारी क्लास है वह है Prakhar Karyapustika गणित कक्षा 8 के अंतर्गत आकलन 8। आज की क्लास में हम आकलन 8 कॉल करेंगे जो पेज नंबर 34 पर है। आइए शुरू करते हैं। आकलन 8, इसमें पहला सवाल है, नीचे दी गई पूर्णांक संख्याओं का परवर्ती पूर्णांक लिखिए। परवर्ती यानी बाद वाला, यानी हमें इस तरफ वाला, दाएं ओर वाला पूर्णांक लिखना है। क है पूर्णांक दे रखा है छः, छः का परवर्ती होगा सात। ख है माइनस चार, माइनस चार का परवर्ती होगा माइनस तीन। माइनस पंद्रह, माइनस पंद्रह का परवर्ती होगा माइनस का चौदह। अठारह का उन्नीस, माइनस दो का माइनस एक। ठीक है विद्यार्थियों, ये इन पूर्णांकों के हमने परवर्ती लिखे। दूसरा सवाल है, नीचे दी गई पूर्णांक संख्याओं का पूर्ववर्ती पूर्णांक लिखें। पूर्ववर्ती यानी हमें बाईं ओर वाला पूर्णांक लिखना है। क है ग्यारह, ग्यारह का बाईं ओर क्या होगा दस, यानी ग्यारह का पूर्ववर्ती होगा दस। माइनस बीस, माइनस बीस का पूर्ववर्ती माइनस इक्कीस, माइनस सात का पूर्ववर्ती माइनस आठ, अड़तालीस का पूर्ववर्ती सैंतालीस, छः का पूर्ववर्ती पाँच। ठीक है विद्यार्थियों, तो ये हमने इन पूर्णांकों के पूर्ववर्ती पूर्णांक लिखे। चलिए विद्यार्थियों आगे बढ़ते हैं।
विद्यार्थियों, अगला जो सवाल है, सवाल नंबर तीन, संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित पूर्णांकों को प्रदर्शित करें। विद्यार्थियों, हमें यहाँ संख्या रेखा बनानी है और उस पर दो, माइनस चार, माइनस दस और तेरह इन्हें हमें दर्शाना है। ठीक है विद्यार्थियों, देखिए हम यहाँ लिख देते हैं जीरो, फिर इस तरफ धनात्मक और इस तरफ ऋणात्मक पूर्णांक दर्शा देते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। तो यहाँ हम दर्शा देंगे, ये इसे दर्शाना है तेरह, तो हमने यहाँ दर्शा दिया तेरह। आगे आएगा तो चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, इस प्रकार से हम दर्शा सकते हैं। देखिए अंतराल हमें लगभग बराबर बराबर अंतराल लेना है। इधर होगा माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः, माइनस सात, माइनस आठ, माइनस नौ, माइनस दस। हमें माइनस दस दर्शाना है तो यहाँ आएगा माइनस दस और इस तरफ माइनस ग्यारह, माइनस बारह, माइनस तेरह। इस प्रकार से ये पूर्णांक हम संख्या रेखा बना सकते हैं। अब हमें धनात्मक दो दर्शाना है, तो जीरो के बाद एक, दो, तो यहाँ आएगा दो। माइनस चार दर्शाना है, जीरो के इधर माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, तो यहाँ होगा माइनस चार। ठीक है विद्यार्थियों, तो हमने इन पूर्णांकों को इस संख्या रेखा पर दर्शाया। आप भी इसे इस प्रकार से संख्या रेखा पर दर्शाइए। अगला है सवाल नंबर चार, माइनस चार, माइनस चालीस से बड़े पांच पूर्णांक लिखे। विद्यार्थियों माइनस चालीस से बड़े यानी हमें संख्या रेखा पर इस तरफ वाले पूर्णांक लिखने हैं। कोई भी पूर्णांक लिख सकते हैं, तो हम इनसे बड़े लिखेंगे माइनस उनचालीस, माइनस अड़तीस, माइनस सैंतीस, माइनस छत्तीस, माइनस पैंतीस। तो हमने ये माइनस चालीस से बड़े पांच पूर्णांक लिखे। और भी जो संख्या रेखा में इस तरफ वाले जितने भी पूर्णांक होंगे वे सारे माइनस चालीस से बड़े होंगे। चलिए विद्यार्थियों आगे बढ़ते हैं। अगला जो सवाल है सवाल नंबर पाँच, दी गई संख्याओं की तुलना करके बताएं कि कथन सत्य है या असत्य। हमें इनकी तुलना करनी है और सत्य या असत्य इसमें हमें लिखना है। क है माइनस बीस डिग्री सेल्सियस शून्य से माइनस बीस डिग्री सेल्सियस ज़्यादा है। देखिए माइनस बीस डिग्री सेल्सियस जीरो से कितना आएगा यहाँ? माइनस बीस डिग्री सेल्सियस इस तरफ आएगा, तो माइनस शून्य से माइनस बीस डिग्री सेल्सियस अधिक है, बिल्कुल माइनस बीस डिग्री सेल्सियस अधिक है। ठीक है विद्यार्थियों, तो ये कथन सत्य है। अगला है ख, माइनस पाँच से एक बड़ा है, माइनस पाँच से एक बड़ा है, तो विद्यार्थियों माइनस पाँच से एक बड़ा है, ये कथन भी सत्य है। ठीक है विद्यार्थियों, तो ये कथन सत्य है। चलिए अगला जो सवाल है, सवाल नंबर छः, दी गई पूर्णांक संख्याओं को आरोही क्रम में लिखें। तो विद्यार्थियों ये जो पूर्णांक दे रखे हैं हमें इन्हें आरोही आरोही यानी बढ़ते क्रम में लिखना है। क है माइनस उनसठ, पैंतीस, माइनस बहत्तर, माइनस चौबीस। तो इनमें सबसे छोटा पूर्णांक है माइनस बहत्तर, इससे बड़ा है माइनस उनसठ, इससे बड़ा है माइनस चौबीस, इससे बड़ा है पैंतीस। तो हमने इनको बढ़ते क्रम यानी आरोही क्रम में लिखा। ख है चालीस माइनस सत्तर माइनस बारह नवासी, सबसे छोटा पूर्णांक माइनस सत्तर, इससे बड़ा माइनस बारह, इससे बड़ा चालीस, इससे बड़ा नवासी। तो इस प्रकार से हमने इन पूर्णांकों को आरोही क्रम में लिखा। अगला है ग माइनस इक्कीस, पंद्रह, माइनस तैंतालीस, अट्ठाईस, इन्हें भी हमें आरोही क्रम में लिखना है। तो सबसे छोटा पूर्णांक माइनस तैंतालीस, इससे बड़ा माइनस इक्कीस, इससे बड़ा पंद्रह, इससे बड़ा अट्ठाईस। इस प्रकार से हमने इन पूर्णांकों को आरोही क्रम में लिखा। चलिए विद्यार्थियों आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर सात, दी गई पूर्णांक संख्याओं को अवरोही क्रम में लिखें। अवरोही क्रम यानी घटता क्रम। क है माइनस नौ, पच्चीस, पिचहत्तर, माइनस छियासी, इनमें सबसे बड़ा पूर्णांक है पिचहत्तर, पिचहत्तर से छोटा पच्चीस, पच्चीस से छोटा माइनस नौ, माइनस नौ से छोटा माइनस छियासी। तो विद्यार्थी इस प्रकार से हमने इनको घटते क्रम में लिखा। ख है अट्ठाईस, माइनस तीस, चार, माइनस अठारह। तो इनमें सबसे बड़ा पूर्णांक है अट्ठाईस, इससे छोटा है चार, इससे छोटा माइनस अठारह, इससे छोटा है माइनस तीस। तो ये हमने आरोही क्रम में लिखा। अगला है ग, माइनस तैंतीस, माइनस तेईस, माइनस चौदह, पंद्रह। इनमें सबसे बड़ा पूर्णांक है पंद्रह, इससे छोटा है माइनस चौदह, इससे छोटा है माइनस तेईस, इससे छोटा है माइनस तैंतीस। ठीक है विद्यार्थियों, इस प्रकार से हमने पूर्णांकों को अवरोही क्रम में लिखा। तो विद्यार्थियों, आज की क्लास में हमने आकलन आठ को हल किया। आप भी इस आकलन आठ को समझ कर हल कीजिए और इनसे जुड़े हुए सवाल आपकी पाठ्य पुस्तक में हो तो उन्हें भी आप हल जरूर कीजिए। विद्यार्थियों, आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा करके हमारे इस यूट्यूब channel online classes by S L Jat को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन ऑल नोटिफिकेशन के लिए दबाइए ताकि आप तक हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच पाए। आप अधिक से अधिक विद्यार्थियों मित्रों तक हमारे वीडियो शेयर जरूर कीजिए और नीचे दिए गए कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताइए कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली क्लास में नए वीडियो नए कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.